नमस्कार, मैं Alpana Verma आज आपको रहीम दास जी के लिखे कुछ दोहे और उनके अर्थ बताऊंगी। उससे पहले हम उनका संक्षिप्त परिचय जानते हैं। कवि रहीम का जन्म लाहौर, जो पाकिस्तान में है, सन 1556 में हुआ। इनका पूरा नाम नवाब अब्दुल रहीम खान खाना था। रहीम अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक थे और मध्य युगीन दरबारी संस्कृति के प्रतिनिधि कवि भी माने जाते हैं। इन्होंने अपने काव्य के माध्यम से जनता को नीति संबंधी बातें बताई और उनका मार्गदर्शन करने का प्रयास किया। इनकी रचनाओं में नीति, भक्ति, ज्ञान और जीवन के व्यवहारिक पक्षों का उद्घाटन मिलता है। रहीम को अवधी, ब्रिज, अरबी, फारसी, तुर्की और हिंदी का अच्छा ज्ञान था। इन्होंने ब्रिज और अवधी दोनों भाषाओं में लिखा। इनकी सभी कृतियां रहीम ग्रंथावली में समाहित हैं। पाठ में दिए गए सभी दोहे नीतिपरक हैं, जो मनुष्य को करणीय और अकरणीय आचरण की शिक्षा देते हैं। पहला दोहा, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पड़ी जाए। इस दोहे में कवि रहीम के अनुसार प्रेम रूपी धागा यदि एक बार टूट जाए तो दोबारा पहले की भांति नहीं हो पाता और अगर इसे जोड़ा जाता है तो उसमें गांठ आ जाती है। कवि इस उदाहरण के द्वारा यह कहना चाहते हैं कि प्रेम का नाता बहुत ही नाजुक होता है, इसे बिना सोचे समझे तोड़ देना उचित नहीं। टूटे हुए संबंध को पुनः जोड़ा भी जाए तो उसमें अविश्वास और संदेह की गांठ पड़ जाती है, अर्थात पहले जैसी मिठास मधुरता रिश्ते में नहीं रहती। इसीलिए हमें यह सीख मिलती है कि जितना संभव हो प्रेम से आपसी संबंधों को बनाए रखना चाहिए। दूसरा दोहा, रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोए, सुने अठले हैं लोग सब बांटी न ले हैं कोय। इस दोहे में रहीम दास जी कह रहे हैं कि मनुष्य को अपना दुख अपने मन में ही रखना चाहिए, अपने मन में ही छुपा कर रखना चाहिए, क्योंकि इस संसार में कोई आपका दुख बांटता नहीं है, बल्कि मजाक ही बनाते हैं। तो इस दोहे से हमें सीख मिलती है कि हमें अपने मन के दुख को अपने तक ही रखना चाहिए, उसे दूसरों के साथ बांटना नहीं चाहिए।
तीसरा दोहा, एक ही साधे सब सदे सब साधे सब जाए, रहीमन मूल ही सींची बो फूले फले अघाए। इस दोहे के दो अर्थ हमें देखने को मिलते हैं। मुझे पहला अर्थ ज़्यादा सटीक लगता है। पहला अर्थ यह है कि जिस प्रकार जड़ को पानी देने से स्वतः स्वतः अपने आप उस पौधे के अन्य भागों में भी पानी पहुंच जाता है, उसी प्रकार मनुष्य को एक ही ईश्वर की आराधना करनी चाहिए, उसी से उसके सारे मनोरथ पूर्ण हो सकते हैं। इसका दूसरा अर्थ इस प्रकार है। रहीम कहते हैं कि जैसे पौधों को जड़ से सींचने पर ही फल फूल मिलते हैं, वैसे ही मनुष्य को एक समय में एक ही कार्य पर ध्यान देना चाहिए, तभी उसके सारे कार्य पूरे हो सकते हैं। इस दोहे से हमें जो सीख मिलती है वह यह है कि हमें मूल पर ही ध्यान लगाना चाहिए। चौथा दोहा, चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश, जा पर विपदा पड़त है सो आवत यह देश। रहीम जी इस दोहे में चित्रकूट की महिमा का वर्णन करते हुए बता रहे हैं कि चित्रकूट एक ऐसा स्थान है जहां अवध के राजा राम वनवास मिलने पर आकर रहे थे। जिस किसी पर भी संकट आता है वह शांति पाने इस स्थान पर चला आता है। इस दोहे का यही संदेश है कि चित्रकूट बहुत ही मनोरम और शांत स्थान है। पांचवा दोहा, दीरक दोहा अर्थ के आखर थोरे आही, ज्यों रहीम नट कुंडली सिमटी कूदी चढ़ी जाही। इस दोहे की दूसरी पंक्ति के दो अर्थ देखने को मिलते हैं। तो पहला अर्थ ज़्यादा सटीक लगता है मुझे। उसके अनुसार इस दोहे में रहीम दास जी दोहे की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार नट जो कलाकार होता है, जो करतब दिखाता है नट, वह कुंडली मारने की कला में सिद्ध होने के कारण ऊपर चढ़ जाता है। ऊंची छलांग लगाते समय वह अपने शरीर की कुंडली बना लेता है जिससे वह ऊंचा कूद सके। उसी प्रकार दोहे में कम अक्षर होते हैं, वे देखने में छोटे लगते हैं, परंतु उनके अर्थ बहुत गहरे होते हैं। आप चित्र में भी देख सकते हैं कि किस प्रकार ऊंची कूद लगाते समय खिलाड़ी या कला जो करतब दिखाने वाला है वह अपने शरीर को सिकोड़ लेता है। इसका दूसरा अर्थ इस प्रकार है। कुंडली का अर्थ हो जिसमें यह माना गया है कि लोहे का गोलाकार चक्र, उस अर्थ को लेते हुए आ, हम इसका भाव देखेंगे कि जिस प्रकार नट अपने शरीर को सिकोड़कर तंग मुंह की कुंडली में से आसानी से निकल जाने का करतब दिखाता है, उसी प्रकार कवि दोहे में थोड़े से शब्दों का प्रयोग कर गहरे अर्थ वाली बात कह देता है।
इस दोहे से हमें दोहे की विशेषता पता चल रही है। छठा दोहा, धनी रहीम जल पंख को लघु जिए पियत अघाए, उदधि बड़ाई कौन है जगत प्यास हो जाए। रहीमदास जी कह रहे हैं कि कीचड़ का जल बहुत धन्य है, क्योंकि उसका जल पीकर छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों तक की प्यास बुझ जाती है। परंतु सागर के ऐसे विशाल जल संग्रह होने का क्या लाभ कि उसके पानी से किसी की प्यास ही नहीं बुझ सकती। यह ज्ञात हो कि सागर का जल खारा होता है, उसके कारण इसे पिया नहीं जा सकता। यहाँ कवि यह कहना चाह रहा है कि परोपकारी व्यक्ति ही महान होता है। अगला दोहा, नाद रीझि तन देत मृग नरधन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक रीझियो कछु ना देत। दोहे की प्रथम पंक्ति में रहीम जी कहते हैं कि मृग मधुर तान पर मोहित होकर शिकारी के हाथों में स्वयं को सौंप देता है, अपना जीवन न्यौछावर कर देता है और मनुष्य किसी की कला पर मुग्ध होकर उसे धन देता है। अगली पंक्ति में वे कहते हैं कि जो व्यक्ति किसी की कला पर मुग्ध होकर भी, रीझ कर भी उसे कुछ नहीं देता, वह पशु से भी हीन है। तो इस दोहे से क्या सीख मिलती है कि अगर हम किसी की प्रतिभा से, कला से प्रभावित होते हैं तो उस, उसकी अगर हम उसे कोई उपहार नहीं दे सकते, कोई धन नहीं, कुछ धन नहीं दे सकते, तो कम से कम उसकी प्रशंसा तो अवश्य ही करनी चाहिए। आठवां दोहा, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। रहीमदास जी कह रहे हैं कि जिस प्रकार फटे दूध को मथने से मक्खन नहीं निकलता, उसी प्रकार कोई बात अगर बिगड़ जाती है तो वह दोबारा बन नहीं पाती। तो सीख हमें यह मिलती है कि हमें प्रयास करना चाहिए और बातों को बिगड़ने नहीं देना चाहिए। रहीमन देखी बड़े इनको लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तरीवार तरवारी। रहीम कह रहे हैं कि जहाँ पर सुई का काम होता है वहाँ तलवार की आवश्यकता नहीं होती, इसीलिए बड़ों की तुलना में छोटी चीज़ों की अवहेलना या उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। इस दोहे का से हमें यह सीख मिलती है कि हर बड़ी छोटी वस्तु का अपना महत्व होता है। अगला दोहा, रहीमन निज संपत्ति बिना को न विपति सहाय, बिनु पानी जियो जलज को नहीं रवि सके बचाए।
रहीम कहते हैं कि जैसे बिना पानी के कमल को सूरज भी बचा नहीं सकता, उसे सूखने से बचा नहीं सकता, उसी प्रकार विपत्ति में अपनी संपत्ति न होने पर कोई भी आपकी सहायता नहीं करता। यह इसका पहला अर्थ है और मेरी राय में यह अर्थ अधिक सटीक है। इससे यह सीख मिल रही है कि मनुष्य को अपनी निजी संपत्ति का संचय करना चाहिए, क्योंकि संकट की स्थिति में वही उसकी मदद करती है। इसी दोहे की पहली पंक्ति का दूसरा अर्थ इस प्रकार भी हो सकता है कि जैसे सूर्य उदय होने पर कमल खिलता है, हम सब जानते हैं वह जल में रहता है, और जल ना होने की स्थिति में सूर्य भी कमल को नहीं बचा सकता, सूखने से नहीं बचा सकता। तो यहाँ पर सूर्य को सूर्य कमल को जीवित रखने की बाहरी शक्ति है, तो जल उसकी आंतरिक शक्ति माना गया है। तो उस, इस उदाहरण को लेते हुए हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि मनुष्य में अगर भीतरी शक्ति नहीं है तो उसकी सहायता कोई नहीं कर पाएगा। तो मनुष्य में भीतरी शक्ति होना अत्यंत आवश्यक है और इससे हमें यह समझ आता है कि संकट के समय उसका अपना सामर्थ्य, ज्ञान और विवेक ही उसका रक्षक बनता है, कोई और उसकी सहायता नहीं कर सकता। आखिरी दोहा इस पाठ का, रहीमन पानी राखिए बिनु पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। रहीम दास जी कह रहे हैं कि जीवन में पानी के बिना सब कुछ बेकार है, इसे बनाए रखना चाहिए। पानी के बिना सब व्यर्थ होता है, चाहे वह मनुष्य हो या कोई और। मोती के संदर्भ में जल का अर्थ यहाँ चमक या आप से दिया गया है, जिसके बिना मोती का कोई मूल्य नहीं होता। और मानुष के संदर्भ में पानी का अर्थ सम्मान या प्रतिष्ठा है, क्योंकि अगर मनुष्य का पानी यानी मनुष्य की प्रतिष्ठा समाप्त हो जाए, उसका सम्मान खत्म हो जाए, तो उसका जीवन व्यर्थ है। चून के संदर्भ में पानी का अर्थ अस्तित्व या जल से है। पानी के बिना आटा नहीं गूंदा जा सकता, वह खाने के उपयोग में लाया नहीं जा सकता है। तो हमें यह सीख मिलती है कि पानी सभी के लिए महत्वपूर्ण है, इसे बनाए रखना चाहिए। आशा है आपको हमारी यह प्रस्तुति पसंद आई होगी। अब जो अंतिम स्लाइड है उसमें मैंने कुछ शब्द, कठिन शब्द और उनके अर्थ दिए हुए हैं। ये कठिन शब्द और उनके अर्थ इस प्रकार हैं। पियत पीना, प्यासो प्यासा, बिगड़ी बिगड़ी, आवे आए, सहाय सहायक, उबरे उबरना, बिनो बिना, बिथा व्यथा अठिले हैं हंसी या मजाक उड़ाना, परिचय पड़ जाए, धनी धन्य, ज्यों जैसे, कछु कुछ, नहीं नहीं, आ, कोई कोई, आखर अक्षर, थोड़े थोड़े, होए होना, माखन मक्खन, तलवारी तरवारी तलवार, सींची को सींचना, मूल ही मूल को यानी जड़ को। इसके साथ ही अब हम विदा लेते हैं। धन्यवाद।